रेल्वे सुरक्षा बलद्वारा मुख्बीर की सूचना पर रेल्वे का लोहा चोरी कर बेचने वाले दो लोगों को रंगेहत गिरफतार किया गया आरोप्यों की नाम दीपक शामुरारी बेतवाल और इफ्देकार एहमत मुश्टाक एहमत बताए गया है दोनों मौमिन पुरा परिसर में रहते हैं रेल्वे पुलिस फोर्स से प्राप्त जानकारी के अनुसार को सूचना मिली कि कुछ लोग रेल्वे का लोहा चोरी कर रहे हैं इस दोरान गश्पर मोजोद आरपीएफ सी आईबी के उपदेरिक्षक आर के यादव वविनुत खर्माटे अपनी टीम के साथ मोके पर पहुँचे महादीपक और इफ्देकार को लोहा चोरी करते रंगे हाथ गरफतार कर लिया गया पुष्टाश में दोनों आरोपियों ने सैफिन अगरस्थित एक दुकान का पता बताया जहावे चोरी का लोहा बेशती थे स्थानिया पुलिस की बदत से आरपियफ टीम उक्त दुकान पर पहुची और वहाँ से टायरोड के तुकडे, टायबर पट्टी के तुकडे, फीश प्लेट, ओएची बार के तुकडे, कच्रा कुंडी समेट 663 किलो ग्राम का लोहा जब्त किया गया इसकी कुल कीमत 25,857 रुपे आंकी गई है, हलाकि आरपियफ ने वजनी कांटा और एक कटर मशिन समेट 29,857 रुपे का माल जब्त किया, दुकान के संचालक सैफी नगर मुमिन पुरा निवासी, अब्दुल वाहिद अब्दुल हमित को गिरफतार किया गया मामले में दो आरोपी फरार है, उनकी तलाश जारी है, आरपियफ ने रेलवे एक्ट के तहट मामला दर्च किया